नमस्कार, मैं हूं जैनिश मिश्री और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है बिहार की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, मोतिहारी के गांधी मैदान में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि विपक्षियों की ओर से आरक्षण को लेकर झूठ बोलने का अभियान चलाया जा रहा है। अंबेडकर नहीं होते तो एससी एसटी को आरक्षण नहीं मिलता। पीएम मोदी ने कहा कि नेहरू और इस परिवार के सभी पीएम ने इसका विरोध किया। ये लोग एक वोट बैंक को खुश करने के लिए धर्म के आधार पर आपका आरक्षण छीनकर जिहाद वालों को देना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि चंपारण में बापू ने सत्याग्रह और स्वेच्छाग्रह की शुरुआत की थी। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बिहार के छपरा में मंगलवार 21 मई की सुबह चुनावी रंजिश में दो गुटों के बीच गोलीबारी हो गई। इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई तो जबकि दो लोग घायल हो गए। घायल एक व्यक्ति को इलाज के लिए पटना रेफर किया गया है। एक व्यक्ति खतरे से बाहर है। घटना छपरा के नगर थाना क्षेत्र के भिखारी ठाकुर चौक की है। बीजेपी और आरजेडी समर्थकों के बीच विवाद हुआ था। सारण के डीएम अमन समीर ने मौत की बात स्वीकार की है। कई राउंड गोली चलाई गई है। दरअसल बीते सोमवार 20 मई को सारण में चुनाव के दौरान बूथ संख्या 118 पर मतदान के वक्त तनाव बढ़ा था। इसी के बाद ये बवाल हुआ है। इस बीच सारण में 23 मई तक इंटरनेट सेवा बंद करने का आदेश दिया गया है। शहर के गांधी चौक, कटहरी बाग, मौना गोला रोड, मौना चौक, सलेमपुर चौक एवं नगर पालिका चौक के आसपास के इलाकों में दुकान बंद होने लगी। वहीं स्कूलों से भी बच्चों को वापस भेजा गया। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, छपरा के भिखारी ठाकुर चौक पर मंगलवार 21 मई को फायरिंग कांड पर अब सियासत शुरू हो गई है। घटना को लेकर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बड़ा बयान दिया है। बता दें कि पटना में पत्रकारों से बातचीत में तेजस्वी यादव ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि चुनाव में हिंसा को कोई जगह नहीं होनी चाहिए। प्रशासन के लोगों से हमारी बात भी हुई। आज सुबह जो घटना हुई है तो सुनने में यह आ रहा है कि दो लोग गिरफ्तार किए गए हैं, दो लोग फरार हैं। प्रशासन ने भरोसा दिया है कि शाम तक जो बाकी के दो लोग हैं उनको भी पकड़ लिया जाएगा। बीजेपी पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं ऐसे जो हार की बौखलाहट से इस तरह का काम करते हैं। वहीं इस घटना पर रोहिणी आचार्य ने कहा कि मेरे ऊपर जानलेवा हमला हुआ, बीजेपी के गुंडों ने ये किया है और हमारे तीन कार्यकर्ताओं को गोली मारी गई है। इन सभी लोगों पर कार्यवाही होनी चाहिए। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, भाकपा माले के राष्ट्रीय महासचिव दीपंकर भट्टाचार्य ने पीएम मोदी पर तीखे प्रहार करते हुए कहा कि भाजपा अहंकार में मदमस्त है। विपक्ष को खत्म करने के लिए पार्टी को तोड़ देने, केजरीवाल और हेमंत सोरेन को जेल भेज देने, नीतीश कुमार को किडनैप कर लेने और पूरे देश में तहस नहस कर देने में लगी हुई है। इस अहंकार को मिटाने के लिए यह चुनाव उपयुक्त है। उन्होंने कहा कि भाजपा देश की आजादी, लोकतंत्र और संविधान को खत्म करने में लगी हुई है। देश की संपदा को हड़प कर अदानी अंबानी के हाथों में सौंप रही है। इस चुनाव में भाजपा को सत्ता से उखाड़ फेंकने की जरूरत है।
वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बिहार शिक्षा विभाग में जब से के के पाठक आए हैं तब से अलग अलग आदेश से हड़कंप मचा हुआ है। बता दें कि ताजा मामला औरंगाबाद से सामने आ रहा है, जहां उच्च न्यायालय के आदेश पर टीआरई वन और टीआरई टू के तहत बहाल हुए बिहार के बाहर के शिक्षकों की नौकरी खतरे में आ गई है। इससे संबंधित एक पत्र सोमवार को औरंगाबाद डीपीओ स्थापना की ओर से जारी की गई है। इस पत्र में जिले के 10 शिक्षकों को अयोग्य मानते हुए नौकरी से मुक्त करने का निर्देश दिया गया है। इन शिक्षकों में गणित विज्ञान के दो, सामाजिक विज्ञान के तीन, अंग्रेजी के दो, हिंदी और अंग्रेजी के एक एक शिक्षक शामिल हैं। इन सारे शिक्षकों के नंबर 90 से कम हैं। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।